नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। बिहार विधानसभा चुनाव के प्रथम चरण की मतदान प्रक्रिया खत्म हो गई है। तीन नवंबर को बिहार विधानसभा चुनाव के सत्रह जिलों के चौरानवे विधानसभा सीट पर मतदान होने हैं और इनमें से एक सीट भागलपुर भी है। भागलपुर में शर्मा, वर्मा और पांडे के बीच एक प्रत्याशी जो निर्दलीय के रूप चुनावी मैदान में है, उनकी भी चर्चा है। और आज हमारे साथ चुनावी चर्चा में निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में उतरे विजय शाह हैं। विजय शाह, सबसे पहले तो आपका स्वागत है।
जी नमस्ते।
कैसा प्रचार प्रसार चल रहा है आपका?
जी निश्चित रूप से प्रचार भागलपुर में एक निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में लगातार सघन, हमारा निर्दलीय होने के नाते हम रोड पर केवल हाथ जोड़ते हुए नहीं निकलते हैं। हमने ठाना है कि हर घर के दरवाज़ा और आंगन तक जाना है और लगातार हम इस प्रयास में सफल भी हुए हैं। और पिछले चुनाव भी हम लड़े थे, सोलह हज़ार का एक सम्मानजनक एक आंकड़ा प्राप्त हुआ था और इस बार कोशिश कर रहे हैं कि वो विजय में परिवर्तित हो।
तो पिछली बार का जो, पिछली बार जो पराजय मिली थी, क्या इस बार विजय शाह विजय के रूप में उसको परिवर्तित कर पाए?
निश्चित रूप से पिछले बार समय नहीं मिल पाया था और कुछ कॉकस में हम पड़ चुके थे, लेकिन इस बार एक रणनीति के तहत हम आंगन आंगन जा रहे हैं और जो भागलपुर की जो समस्याओं का है उसको कहिए तो हनुमान जागरण हर समाज में, हर गली में, हर दरवाज़ा पर हम पहुंचा रहे हैं।
एक सवाल आपसे तो खैर होना ही है कि हर बार की तरह जो है चुनाव आते ही आप बागी क्यों बन जाते हैं?
नहीं, एक्चुअल में देखिए, भागलपुर में लगातार आज़ादी मतलब जब से लोकतंत्र आया है और जब से भारतीय जनता पार्टी आया है, यहाँ पर नेतृत्व लगातार किसी किसी खास जाति के लोग ही कर रहे थे। पिछले चुनाव से ही 2014 से कहिए तो जब यहाँ से हमारे अभिभावक अश्विनी कुमार चौबे जी लगातार यहाँ से जीत रहे थे, उनकी इच्छा हुई लोकसभा में जाने का। उन्होंने हम सभी कार्यकर्ताओं को बोल गया कि ये आप लोग को सुपुर्द करके भागलपुर जा रहे हैं, लेकिन हुआ क्या, वो वहाँ गए जीते, लेकिन यहाँ एक रणनीति के तहत, षड्यंत्र के तहत सुपुत्र करके चले गए।
एक लंबा जो है अनुभव रहा है, एक बेशक एक नेता के तौर पे नहीं, कार्यकर्ता के तौर पे ही एक लंबा अनुभव रहा है आपके पास। और आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि भागलपुर में वैश्य समाज को क्यों नज़रअंदाज किया जाता है?
पता नहीं, लगातार वैश्य समाज भागलपुर में हम भारतीय जनता पार्टी की बात कर रहे हैं क्या? कहिए तो सभी राष्ट्रीय पार्टी। वैश्य समाज क्या है, मंच सजाता है और भोजन का व्यवस्था करता है, चाहे जिस भी पार्टी का हो। आप देखते होंगे बस यही तक वैश्य समाज स्थित था। लेकिन पिछले 2014 से समाज के लोग बोले कि आप नेतृत्व करो और उस समाज के लोगों के बातों पर हम लगातार प्रयास किए। चूँकि भारतीय जनता पार्टी का मैं पदेन सक्रिय कार्यकर्ता रहा करता था, पदाधिकारी हुआ करते थे, तो एक इच्छा जाहिर किए थे। प्रदेश राष्ट्रीय नेतृत्व को हमने इच्छा जाहिर किया और उसी पद्धति के तहत हम, रणनीति के तहत हम भी अपना तैयारी के रूप में काम कर रहे थे। इसमें कोई गलती क्या है? सभी को अधिकार है, लोकतंत्र में चुनाव लड़ने का सभी को अधिकार है।
बिल्कुल। स्मार्ट शहर जो है भागलपुर सूची में शामिल हुआ है, धरातल पर तो काम दिख ही नहीं रहा है।
वही तो कह रहे हैं, हम लोग सत्तासीन पार्टी के पदाधिकारी रहे, सक्रिय कार्यकर्ता रहे। हम जब भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष हुआ करते थे तो उस समय वहाँ गठबंधन की सरकार थी, नीतीश जी उधर थे, उसके बाद फिर इधर आए, स्थिति उधर इधर होते रहा, लेकिन नहीं कुछ हुआ तो भागलपुर भागलपुर स्थिर रहा। कभी भारतीय जनता पार्टी का यहाँ विधायक हुआ करते थे, कभी इधर दो डेढ़ टर्म से महागठबंधन का विधायक हुआ करता है, लेकिन समस्याएँ जस का तस है। इस सब देख, इस सब स्थिति को देखते हुए हमने एक निश्चय किया कि चाहे जो हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि हम हम, हम में किसी राष्ट्रीय पार्टी का टैग लगा हो। हमने जनता के बीच गया, जनता की ये परेशानी देखी और पिछले चुनाव में देखें भागलपुर टापू बन गया था, आज देख लीजिए क्या स्थिति है भागलपुर की। उस सबको देखते हुए हमने ये निर्दलीय चुनाव लड़ने के लिए हम भागलपुर में आए थे।
पिछली बार विधानसभा के चुनाव में सोलह हजार मत आप लाए थे और इस बार अगर आप जीत जाते हैं, प्राथमिकताएँ क्या-क्या रहेगी?
देखिए, पहली प्राथमिकता तो ये है, जो वर्तमान जनप्रतिनिधि हैं वो किसी विकास योजना में बैठक में जाते नहीं हैं। स्वाभाविक है, यदि किसी विकास की योजना के बैठक में नहीं जाएंगे तो अफसर बेलगाम होता है, फाइल फाइल को लटकाया झटकाया जाता है। पहली बात होगी, जितने फाइल यहाँ लटकाया गया है किसी भी योजना का जो सुचारू बैठक यदि निश्चित अस्थायी समिति का जो भी समिति का बैठक होती है, यदि सो समय नहीं होगा तो उसको पहले सो समय कराने का मैं कोशिश करूंगा और सभी योजनाओं में मैं या मेरा प्रतिनिधित्व वहाँ पर जाने का काम करेंगे और जो भी फाइल होगा सो समय उस पर निस्तारण करने का सख्त हिदायत होगा।
समस्याएं भागलपुर की आपसे छुपी नहीं है, आप भागलपुर के निवासी हैं तो आपसे तो खैर समस्याएं छुपी नहीं है। भोलानाथ पुल जाम की समस्या और भी कई समस्याएं एक दो हैं, लेकिन मेरा सवाल यहाँ पर यह है कि इन सभी समस्याओं को जोड़ते हुए दक्षिणी क्षेत्र काफी उपेक्षित रहा है।
तो स्वाभाविक है। देखिए, दक्षिणी क्षेत्र भागलपुर में एक रेल लाइन का एक दो पटरी चला है और वो कहिए तो भागलपुर को वो चीरते हुए दो भाग में भागा बांटा है। उस भाग को हम लोग दक्षिणी क्षेत्र कहते हैं और इस भाग को उत्तरी क्षेत्र कहते हैं। तो वो दक्षिणी क्षेत्र कोई भी किसी भी वास्तु में कहा जाता है दक्षिणी क्षेत्र का जो कोण होता है वो अग्नि कोण होता है। भागलपुर का दक्षिणी क्षेत्र अग्नि कोण है, उसमें अग्नि कुंड है।
और कहिए तो भागलपुर को यदि विकसित करने का हैंड जो है वो दक्षिणी क्षेत्र में है। यहाँ बाजार और सभी यहाँ पर व्यवसायियों के यहाँ यदि हैंड आप खोजेंगे तो वो दक्षिणी क्षेत्र का गरीब गुरबा समाज के लड़के हैं, लेकिन उपेक्षित हैं, कोई मतलब नहीं है। 40% की मोटा मोटी आबादी है। और हद तो ये है कि यहाँ पर लगातार जो भी पार्टी जीतते हैं, यदि कभी महागठबंधन जीता है लगातार, हम कहते हैं तो उन्नीस सौ नब्बे से भारतीय जनता पार्टी जीत रहा था, इधर डेढ़ टर्म से 2010 तक तक कहिए भारतीय जनता पार्टी जीता है। और उसके बाद 14 का बाय इलेक्शन में एक षड्यंत्र के तहत यहाँ पर एक एक्सीडेंटल जनप्रतिनिधि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा ही स्थापित कराया गया है। वो, वो सब बात आप सब जान रहे होंगे। और फिर 2015 में भी उसको स्थापित कराने का कोशिश किया गया और यहाँ महागठबंधन की प्रतिनिधि है, किसी ने किसी ने कोई कोशिश नहीं किया। और सभी का जीत का ये आंकड़ा आप देखेंगे तो दक्षिणी क्षेत्र का आंकड़ा होगा और वही दक्षिणी क्षेत्र का आंकड़ा आपको बढ़त दिला देता है। लेकिन जीतने से पहले तक तो बहुत परेशान सभी रहते हैं। आज देखिए, आज चुनाव है, सभी नेता वहाँ जा रहे हैं, क्या कोई जा करके मंदिर में दान कर रहे हैं, कोई जाके मंदिर का गेट लगा रहे हैं, कोई जाके कुछ कर रहे हैं। कल हम गए थे, हम लोग, मेरा घर है दक्षिणी क्षेत्र, स्वाभाविक है, हमारा स्थानीय घर है, वहाँ खेले कूदे पढ़े लिखे हैं। मंदिर है, बगल में पानी का कूड़ा का भंडार है। जनप्रतिनिधि अभी जा रहे हैं, अभी उनको दर्शन हो रहा है, पहले वो जाते नहीं थे। उनका कहना था कि अरे एसी से निकलते हैं उधर बदबू बहुत करता है, तो हमको बर्दाश्त नहीं होता है। आज चुनाव है, वो एसी से निकल के पैदल भी चल रहे हैं। जनता अब जागी है, सब समझ समझ चुकी है। और आपको आश्चर्य होगा कि इस बार एक भागलपुर इतिहास रचने वाला है। आप देखिएगा, कुछ चीज़ें दिखाई नहीं पड़ती है, कुछ राष्ट्रीय पार्टी को तो खासकर नहीं दिखाई पड़ती है, क्योंकि वो हवा में रहते हैं, क्योंकि उसको एक सिंबल मिला रहता है, किसी को ये मिला रहता है और किसी को ये मिला रहता है, तो कोई थाप दिखा रहे हैं, कोई अपना सृजन दिखा रहे हैं। लेकिन निर्दलीय को होना क्या है कि निर्दलीय को अपना पहचान बनाने के लिए हर घर, हर आंगन, हर दिल में घुसना होता है। हम दिल में घुस रहे हैं और ये जब तीन तारीख का जो चुनावी यज्ञ है, यज्ञ में जो आहुति होता है, उस आहुति में देखिएगा हर समाज के लोग, हर भागलपुर के लोग एक निर्दलीय प्रत्याशी को अपना अपना यज्ञ का आहुत करेंगे और भागलपुर को तृप्त करने का काम करेंगे।
कई सारे मुद्दे हैं इस बार चुनाव में भागलपुर से, लेकिन मुझे लगता है कि जो मेन मुद्दा है, जन्मीन मुद्दा है, सृजन, सृजन घोटाला, ये मुद्दा ही गायब है।
आश्चर्य है, आप देखिएगा 900 करोड़ में भी लालू जी जेल में है, बाईस सौ करोड़ घोटाला हुआ है, एक यहाँ खेल खेला जा रहा है सीबीआई सीबीआई, और सभी लोग मजे मार रहे हैं, सत्तासीन है, उसकी, उस पैसे का इस चुनाव में यूज हो रहा है। खुल के मैं बात इस चुनाव आचार संहिता है, नहीं बोलूँगा, लेकिन समाज के सभी लोग जान रहे हैं कि सृजन का पैसा जो भागलपुर के विकास को रोकने का काम किया है, गरीब गुरुओं का पैसा था, उसको यहाँ पर राष्ट्रीय पार्टी अपना चुनाव में यूज कर रहा है। और हद तो ये है कि पक्ष और विपक्ष दोनों का मुंह सिला हुआ है। क्या कारण है इतने बड़े घोटाला, पूरा बिहार का एक जिला में बाईस सौ करोड़ का घोटाला और पक्ष विपक्ष का मुंह सिला हो। ये भी मेरा विषय था चुनाव चुनाव में आने का।
ये मुद्दा अगर मुझे ऐसा लगता है कि अगर सृजन घोटाले को मुद्दा बनाया जाए तो जनता मेरे ख्याल से कि वो निर्दलीय प्रत्याशी को ओर जाएंगे, लेकिन ये मुद्दा नहीं है बहरहाल।
देखिए, स्वाभाविक है, निर्दलीय आपको पहले मैं बता दिया कि अपना पहचान बनाने के निर्दलीय प्रत्याशी को हर दिल में घुसना होता है, तो घुसते हैं, घुस रहे हैं, बात को रख रहे हैं, जनता में ये बात जा रही है। कुछ जो बात जा रही है तो वो बात वो अपने दिल में बैठाए हैं, वो तीन तारीख को बताएंगे जनता। अब वो खुल के किसको बोलने जाएंगे कि हाँ आपने सही बोला है। जो हम बोले हैं वो दिल में बैठाए हैं और उनके दिल को कुरेदे हैं हम, और वो बात तीन तारीख को पता चलेगा और जब उसकी काउंटिंग होगी तब दस तारीख को इसका पता चलेगा।
विजय शाह बेशक परिचय के मोहताज नहीं है, शहर में विजय शाह की पहचान है, लोग पहचानते हैं, लेकिन बात यहाँ पर आती है कि विजय शाह निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर मैदान में है। तो मेरा सवाल यहाँ पर यह है कि एक निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर आपको कितना ज़्यादा समस्या का सामना करना पड़ रहा है, कितना ज़्यादा संघर्ष करना पड़ रहा है, या फिर कितना आसान है?
देखिए, स्वाभाविक है, निर्दलीय प्रत्याशी को परेशानी होती है। निर्दलीय प्रत्याशी जो होता है वो बहाव के उल्टा चलना पड़ता है। बहाव का उल्टा चलना, यदि एक डेग आप बहाव के उल्टा चलें तो समझिए बहाव से एक कोस चलें आप, तो निर्दलीय को बहाव से उल्टा चलना पड़ता है। यदि आप बहाव के उल्टा चलेंगे तो दम खम तो लगता है।
बिल्कुल, एक बार फिर हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि बिल्कुल क्लियर वे में कि प्राथमिकताएं क्या-क्या रहेगी।
भागलपुर में जो एक जनप्रतिनिधि के कारण जो एक समस्या उत्पन्न हुई है, जिसका जनप्रतिनिधि को अपना नेतृत्व करना चाहिए, उस पर एक गाइडलाइन होना चाहिए, उस पर एक मॉनिटरिंग होना चाहिए, कहीं पर कुछ कारण नहीं है, कहीं पर कोई व्यवस्था कायम नहीं कर पाया है। केवल वर्तमान जनप्रतिनिधि को अपने आगे माननीय और विधायक लगाने का शौक लगा हुआ है। लेकिन लेकिन भागलपुर की जनता अब भागलपुर को एक नेता के रूप में चुनना चाहता है, कोई एमएलए एमपी को चुनना नहीं चाहता है। इसलिए भागलपुर के नेता चुनने के लिए भागलपुर की जनता एक निर्दलीय प्रत्याशी के।
बिल्कुल, आप निर्दलीय ही सही लेकिन नेता के तौर पे अभी आए समाज में हैं, तो मेरा जो है नेता से अक्सर एक सवाल रहता है कि आपको आपके विधानसभा क्षेत्र यानी भागलपुर विधानसभा क्षेत्र की जनता क्यों वोट करे। ऐसा हम इसलिए पूछते हैं ताकि लोगों को पता चले कि प्रत्याशी किस मनसे के साथ, किस सूबे के साथ क्या प्राथमिकताएं लेकर समाज के प्रति उनकी क्या विचारधारा रहेगी, ताकि ये जनता को पता चले। तो वही सवाल आपसे मेरा है कि आपको भागलपुर विधानसभा की जनता क्यों वोट करे।
निश्चित रूप से भागलपुर जो उपेक्षित है, भागलपुर जनप्रतिनिधि के कारण जो उपेक्षित है, यदि भागलपुर हमें जिताता है तो भागलपुर में जितने फाइलें लटकाई गई है, लगातार डीपीआर डीपीआर का खेल हो रहा है। जैन मंदिर में जो उद्घाटन जाके यहाँ के जनप्रतिनिधि अभी वर्तमान में यहाँ के प्रत्याशी भी हैं, वहाँ मिठाई और उद्घाटन भी कर लिए। स्थिति जो है उस स्थिति से आप भागलपुर के जाम की समस्या को देखें, भागलपुर में लगातार नगर निगम बैठकें की थी, कमेटी बनी थी स्टैंड बनाने का, बस अड्डा का बात था, बस अड्डा कहीं पर कुछ नहीं है। भागलपुर तो कहिए कि अस्त व्यस्त हो चुका है। उस अस्त व्यस्तता को बनाने के लिए हमने भागल भारतीय जनता पार्टी के रूप में और राजनीतिक कार्यकर्ता के रूप में बत्तीस साल अपना उम्र दिए हैं राजनीति को, हम उसका अनुभव को हम भागलपुर के संवारने संवारने में लगाएंगे।
चलिए, बातचीत के लिए शुक्रिया आपका, और आगे की जर्नी के लिए जो आपकी यात्रा आगे की रहेगी उसके लिए ढेर सारी शुभकामनाएं भी। चलिए, हमारे साथ थे निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में भागलपुर विधानसभा क्षेत्र के चुनावी मैदान में उतरे हुए विजय शाह जी। विजय शाह जी से हमारा ये बातचीत आपको कैसा लगा, नहीं लगा, या फिर आपका कोई सवाल हो विजय शाह जी से तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर लिखिए। अगली बार जब भी हम विजय शाह जी से मुलाकात होगी मेरी या फिर साक्षात्कार होगी तो आपके सवालों को इनके पास हम जरूर रखेंगे। मेरा नाम विकास कुमार सिंह है, कैमरा के पीछे सुमित राज मौजूद हैं। हमारा ये video देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।